तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel for latest technology video के लिए and join Telegram group for latest tech news and updates. तो दोस्तों यार कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये अपडेट्स मिली हैं या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये है redmi note 8। तो यहाँ पर कुछ एप्लीकेशन की अपडेट्स आई हुई हैं। अगर आपको ये अपडेट नहीं मिली है तो यार मेरा टेलीग्राम पे ग्रुप है, दो ग्रुप है, डिस्कशन एंड और चैनल, आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर मैं एप्लीकेशन दे दूंगा मेरे चैनल पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो पहली एप्लीकेशन है वो है नोट्स की। तो यहाँ पर ये नोट्स 2.3.7 की अपडेट आई है। तो आपको ये अपडेट मिल चुकी होगी, अगर नहीं मिली है तो मैं लिंक आपको मेरे ग्रुप में दे दूंगा, यानी कि एपीके दे दूंगा, तो आपने इसे अपडेट कर लेना है। तो अब आप जो है सिंक कर सकते हैं अपने Notes App, यानी कि लोकल बैकअप भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप सेटिंग्स में आप जाते हैं, यहाँ पर जाते हैं, अगर आप बैकअप यहाँ पर सॉरी अगर आप यहाँ पर जाते हैं और यहाँ पर नीचे बैकअप एंड रीस्टोर में जाते हैं, जो आप मोबाइल बैकअप लेते हैं लोकल वाला, यहाँ पर अगर आप बैकअप दबा देंगे तो आपका जो नोट्स है वो भी यहाँ पर सिंक हो जाएंगे। तो ये जो है वो यहाँ पर एक नई अपडेट आई है। अब मैं बैकअप तो नहीं लेने वाला क्योंकि मैं ऑलरेडी जो है वो बैकअप अब क्या लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दूसरी एप्लीकेशन की जो अपडेट है वो है क्लाउड। तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा नहीं है, यहाँ पर जो है 10 एमबी की अपडेट है। इसमें बूस्ट किया गया है यानी कि परफॉर्मेंस को और सिंकिंग टाइम को, और यहाँ पर कुछ बग्स फिक्स किए गए हैं और इससे ज़्यादा यहाँ पर और कुछ नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ जाती है स्क्रीन रिकॉर्डिंग। तो यहाँ पर लिखा गया है कि we improve the sound quality of record audio. तो यहाँ पर यार ये जो साउंड क्वालिटी होती है, सिर्फ 3 एमबी की अपडेट है। तो अगर आप यहाँ पर जाते हैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऐप में, तो यहाँ पर जो साउंड रिकॉर्डिंग आप करते हैं तो यहाँ पर माइक म्यूट और सिस्टम साउंड है वो इम्प्रूव कर दी गई है। इससे ज़्यादा और कुछ भी यहाँ पर नहीं है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट की, वो है सिस्टम लॉन्चर। तो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फरवरी को ये जो है वो लॉन्चर रिलीज़ किया गया है। तो कमेंट करिएगा कि आपको ये मिला है या नहीं। तो आप देख सकते हैं ये जो है वो वर्जन 19.2 है। तो ये 23 एमबी की अपडेट है, काफ़ी बड़ी अपडेट है। इसमें दोस्तों यह काफ़ी इंप्रूवमेंट्स की गई हैं। जब आप इसे करेंगे तो आपको ज़रूर नोटिस होगा कि यार आपका जो सिस्टम है वो काफ़ी स्मूथ हो गया है। तो मैंने ये नोटिस किया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सिस्टम थोड़ा सा रिफ्रेश होता है, तो यहाँ पर आपकी वैसे जैसे था पहले वैसे ही आ जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आप देखेंगे, तो इसको भी कैंसिल कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे अब आपको आ जाएगा कि न्यू फीचर्स। तो यहाँ पर ये जो है वो न्यू फीचर अगर आप यहाँ पर करते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार की ऐप ड्रॉ देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर गॉट it कर दीजिए। यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन है, मेरे हिसाब से आप इसे अग्री मत कीजिए, कैंसिल कर दीजिए और यहाँ पर कैंसिल कर दीजिए। और सिस्टम सेटिंग में जाइए और यहाँ पर होम स्क्रीन में जाइए और यहाँ पर विद ऐप ड्रॉ में आएंगे तो आपको कुछ इस प्रकार की लेआउट मिलेगी। और ये जो in app queries and open search है, ये जो है वो कुछ प्राइवेसी पॉलिसी है, तो मेरे हिसाब से आपको नहीं ऑन करनी चाहिए। अगर आपने ऑन करनी है आप कर लीजिए, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ क्या होता है। तो अगर आप इसे ऑन कर देते हैं और यहाँ पर जाते हैं तो आप जब ऐप ड्रॉ खोलेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार की इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो अगर आप यहाँ पर सर्च कुछ भी कर लेते हैं, जैसे कि यूट्यूब सर्च करते हैं, तो आपको यार ऊपर कुछ काफ़ी कुछ देखने को मिलेगा, यानी कि इन ऐप है, इसकी क्या ज़रूरत है, कोई ज़रूरत नहीं है, बेकार से आपका डेटा लेती रहेंगी। तो आप सिंपली यहाँ पर सेटिंग्स में जाइए और होम स्क्रीन में जाइए और आप इसे जो है वो बंद कर दीजिए, आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली आप इसे ऑफ ही रखिए। तो अब आप जाएंगे तो कुछ भी यहाँ पर नहीं आएगा। अगर आप सर्च करते हैं यूट्यूब तो सिर्फ यूट्यूब ऐप ही आएगी लोकली जो आपके सिस्टम में है और कुछ नहीं। दोस्तों परफॉर्मेंस को जो है इम्प्रूव किया गया है और ज़्यादा कुछ यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, जो पहले था वैसा ही है। पर यार यहाँ पर आपको जो है कुछ इस प्रकार की लेआउट मिल जाती है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो है आपके सामने है, ज़्यादा कुछ नहीं है, पर यह परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी यहाँ पर कर दी गई है। तो यार ये सारी इन्फॉर्मेशन थी यहाँ पर इन ऐप्स के बारे में। तो यार आज के लिए बस इतना ही।